Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, जैसा कि आज जो आपका SSC CHSL का 11 जुलाई के फर्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम हो गया दोस्तों, जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% एक्यूरेट आंसर के साथ जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो देख लेते हैं कि किस प्रकार की जो है आज आपके 11 जुलाई के फर्स्ट शिफ्ट के एग्ज़ाम में जो है प्रश्न पूछे गए हैं। उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एसएससी के किसी भी एग्ज़ाम का रियल एनालिसिस पाने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो है ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपका पहला क्वेश्चन आया था कि ईश्वरी प्रसाद किस घराने से संबंधित है। तो देखिए अगर ईश्वरी प्रसाद की बात कर ले तो ये जो आपका कथक शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है, और अगर इनके घराने की बात कर ले तो ये आपके लखनऊ घराने से संबंधित है। तो लखनऊ घराना आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि अनुच्छेद 343 से 351 तक जो है ये किस अनुसूची में है। तो देखिए अनुच्छेद 343 से 351 तक जो है ये आपके आठवीं अनुसूची में है, तो आठवीं अनुसूची आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि संविधान के आठवीं अनुसूची में जो है 22 भाषाओं का जो है उल्लेख किया गया है, और वो 22 भाषाएं कौन-कौन से हैं, तो पहला आपका असमिया, बांग्ला, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, ओडिया, पंजाबी, संस्कृत, सिंधी, तमिल, तेलुगु, उर्दू, बाडो, संथाली, मैथिली और डोगरी। ये जो आपके आठवीं अनुसूची में जो है 22 भाषाओं को जो उल्लेख है वो किया गया है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि जब हमारा संविधान बनकर तैयार हो रहा था ना, यानी संविधान के प्रारंभ में हमारे आठवीं अनुसूची में जो है 14 भाषाओं को ही जो है वो शामिल जो है वो किया गया था। यानी 8 भाषाओं को जो है कब आपका शामिल किया गया था। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि 1967 में जो आपका 21वां संविधान संशोधन हुआ था ना, एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है कि सिंधी भाषा को जो है किस संविधान संशोधन के तहत जो है 8वीं अनुसूची में जो है वो जोड़ा गया था। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि 21वां जो संविधान संशोधन हुआ था जो कि आपका 1967 में हुआ था, और इसके द्वारा सिंधी भाषा को जो है 8वीं अनुसूची में जो है वो शामिल किया गया था। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि इकहत्तरवां जो संविधान संशोधन हुआ था ना, जो कि आपका उन्नीस सौ बिरानवे में हुआ था, और इस अधिनियम के द्वारा जो आपके 3 भाषाओं को जो है 8वीं अनुसूची में जोड़ा गया था, और वो 3 भाषाएं कौन-कौन सी है, तो पहला आपका कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली भाषा को जो है वो शामिल किया गया था। इसके अलावा ये तो आपके 4 भाषाएं जो है वो शामिल कर लिया गया था। इसके अलावा बात कर लेते हैं 4 अन्य भाषाओं को जो है कब शामिल किया गया था। तो देखिए जो आपका 92 जो संविधान संशोधन अधिनियम हुआ था ना, जो कि आपका 2003 में हुआ था, और 2004 से जो है ये आपका प्रभावी हुआ था। और इनमें जो है आपके बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली ये चार भाषाओं को जो है बिरानवे संविधान संशोधन 2004 के माध्यम से जो है इसे आठवीं अनुसूची में जो है वो शामिल किया गया था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा एग्जाम में अगर पूछा जाए कि अनुच्छेद 343 से 351 ये जो है किस भाग से संबंधित है, तो ये आपके भारतीय संविधान के भाग 17 से संबंधित है। और इसमें जो है किसका प्रावधान जो वो किया गया है, तो देखिए अनुच्छेद 343 से 351 तक जो है राज्य भाषा संबंधी प्रावधान जो वो किए गए हैं। और संविधान के अनुच्छेद 343 के खंड एक के अकॉर्डिंग जो है हिंदी को संघ की राजभाषा के रूप में जो है मान्यता प्रदान किया गया है। यहाँ से एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है कि हिंदी को संघ की राजभाषा के रूप में जो मान्यता प्रदान किया गया है ये किस अनुच्छेद के तहत किया गया है, तो ये आपके अनुच्छेद 343 के खंड एक के तहत जो है वो किया गया है, जिसकी लिपि जो है वो क्या होगा, तो देखिए इसकी जो लिपि होगा ना वो देवनागरी होगा। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि इनमें से किस वर्तमान खेल पुरस्कार में जो है नगद इनामी राशि जो है वो नहीं दिया जाता है। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि भारतीय खेलों के विकास में उनकी उपलब्धियों और योगदान के लिए जो है एथलीट, कोच या फिर समूह को जो है छह प्रकार के अलग-अलग राष्ट्रीय खेल से जो वो आ, खेल सम्मान जो है वो दिए जाते हैं। और वो छह अलग-अलग राष्ट्रीय खेल सम्मान कौन-कौन से हैं, तो देखिए सबसे ऊपर जो होता है वो आपका मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार है। इसके बाद आपका अर्जुन अवार्ड दिया जाता है, द्रोणाचार्य अवार्ड दिया जाता है, मेजर ध्यानचंद अवार्ड दिया जाता है, मौलाना अबुल कलाम ट्रॉफी जिसे माका ट्रॉफी के नाम से भी जाना जाता है, ये ट्रॉफी जो है आपका दिया जाता है। और छठा जो है आपका राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार जो है ये आपका जो है वो दिया जाता है। और ये छह जो पुरस्कार है ना ये आपके खेल मंत्रालय के द्वारा जो है वो दिए जाते हैं। तो अगर सबसे पहले हम लोग मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार की बात कर ले तो देखिए इसका जो पहले नाम था वो आपका राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार था, लेकिन आपके अगस्त 2021 में आपका जो इसका नाम बदलकर जो है वो मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार जो है वो कर दिया गया था। और इसमें विजेता को जो है ये 25 लाख रुपए की इनामी राशि जो है वो दी जाती है, यानी इस पुरस्कार में जो आपका विजेता को जो है वो इनामी राशि दी जाती है। तो ये तो आपका सही उत्तर नहीं होगा। अर्जुन पुरस्कार की बात कर ले तो देखिए अर्जुन पुरस्कार जो है ये 4 सालों तक लगातार अच्छे प्रदर्शन के लिए जो है खेल मंत्रालय के द्वारा जो है ये आपका अवार्ड दिया जाता है। और ये जो है सभी आ, सभी खेल श्रेणी में जो है ये पुरस्कार जो है वो दिया जाता है। और इसमें विजेता को जो है 15 लाख रुपए की इनामी राशि जो है वो दी जाती है, यानी अर्जुन अवार्ड में भी जो है आपकी इनामी राशि जो है वो दिए जाते हैं। इसके अलावा अगर द्रोणाचार्य पुरस्कार की बात कर लें तो ये जो आपके प्रतिष्ठित पुरस्कार खिलाड़ियों को नहीं दिया जाता, बल्कि खिलाड़ी के कोच को जो है ये पुरस्कार जो है वो दिए जाते हैं। और इस पुरस्कार में विजेता को जो यानी कोच को जो है 15 लाख रुपए की इनामी राशि जो है वो दी जाती है, यानी इस पुरस्कार में भी जो आपका इनामी राशि जो है वो दिया जाता है। नेक्स्ट अगर बात कर ले मेजर ध्यानचंद पुरस्कार के बारे में तो देखिए ये जो आपके अच्छे प्रदर्शन और खेलों को बढ़ावा देने में योगदान के लिए के लिए जो है यह आपका मेजर ध्यानचंद पुरस्कार जो वो प्रदान किया जाता है। तो इसमें भी आपका इनामी राशि जो वो दिया जाता है। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी की बात कर ले, जिसे माका ट्रॉफी के नाम से भी जाना जाता है, और ये आपके अंतर विश्वविद्यालय टूर्नामेंट में शीर्ष प्रदर्शन के लिए जो है विश्वविद्यालय को ये ट्रॉफी जो वो दिया जाता है और इसमें विजेता को जो है पंद्रह लाख रुपए की इनामी राशि जो वो दी जाती है, यानी इसमें भी जो आपका इनामी राशि जो वो दिया जाता है। इसके अलावा जो चौथा ऑप्शन दिया गया था वो आपका राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार दिया गया था और ये जो पुरस्कार है ना, ये पिछले तीन वर्षों में खेल प्रोत्साहन और विकास के क्षेत्र में भूमिका निभाने के लिए जो है यह अवार्ड जो वो प्रदान किया जाता है और इसमें विजेता को जो है कोई भी प्राइज मनी जो वो नहीं दी जाती है। तो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका सही उत्तर होगा ना, वो राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार होगा। तो राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बना था कि दिल्ली चोटी किस नदियों के बीच जो है एक जल के विभाजन के रूप में जो है ये कार्य करता है। तो देखिए दिल्ली चोटी जिसे जो है अरावली चोटी के नाम से भी जो है वो जाना जाता है और ये जो आपका सिंधु और गंगा जल निकासी प्रणालियों के बीच जो है जल के विभाजन के रूप में जो ये कार्य करता है। तो सिंधु और गंगा आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बना था कि आ, आपका भूपेन हजारिका पुल जिसे जो ढोला सदिया पुल भी कहा जाता है, ये जो आपका किस वर्ष बना था? तो देखिए अगर भूपेन हजारिका पुल की बात कर ले तो ये जो आपका भारत का दूसरा सबसे लंबा पुल है, यानी अगर भारत के सबसे लंबे पुल की बात कर ले तो ये जो आपका अटल सेतु ब्रिज है जो कि आपका मुंबई में स्थित है, और ये जो आपका भारत का जो दूसरा सबसे लंबा पुल है ना, ये आपका भूपेन हजारिका पुल है। और ये जो आपका भूपेन हजारिका पुल है ना, ये आपके असम और अरुणाचल प्रदेश के पूर्वोत्तर राज्य को जो है वो जोड़ता है। और ये जो है पुल किस नदी पर बना है, तो ये आपके ब्रह्मपुत्र की एक प्रमुख सहायक नदी लोहित नदी पर जो है ये आपका भूपेन हजारिका पुल जो है वो बना है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिए। और देखिए भूपेन हजारिका पुल के निर्माण की जो शुरुआत है ना, ये आपके नवंबर 2011 में नौ युग इंजीनियरिंग कंपनी के साथ जो है सार्वजनिक निजी भागीदारी के रूप में जो है इसका निर्माण जो है वो शुरू हुआ था। लेकिन अगर इसके उद्घाटन की बात कर ले तो देखिए इस पुल का जो उद्घाटन है ना, ये 26 मई 2017 को जो है भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी के द्वारा जो है इसका उद्घाटन जो है वो किया गया था। तो अगर 26 मई 2017 ऑप्शन में दिया गया था तो 26 मई 2017 आपका करेक्ट आंसर होगा। अगर सिर्फ आपका निर्माण कब शुरू हुआ था ये पूछा गया था तो नवंबर 2011 आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि गुरु तेग बहादुर की जो हत्या है ना, ये किसके आदेश पर जो वो कर दिया गया था? तो देखिए गुरु तेग बहादुर की बात कर ले तो ये जो आपके सिख धर्म के जो है ये आपके नौवें गुरु थे और इनकी जो हत्या है ना ये औरंगजेब के आदेश पर जो वो कर दिया गया था। तो औरंगजेब आपका करेक्ट आंसर होगा। और बात कर ले इनकी हत्या क्यों किया गया था, तो देखिए इन्होंने जो है मुगलों द्वारा कश्मीर हिंदुओं के जबरन धर्म परिवर्तन का जो है विरोध किया था और इसी विरोध के कारण जो है औरंगजेब ने आदेश दिया था और 24 नवंबर सोलह सौ पचहत्तर ईस्वी को जो है नई दिल्ली में इनका इनका जो वो शहीद जो है वो हो गया था। तो अगर पूछा जाए कि गुरु तेग बहादुर ये जो है कब शहीद हुए थे, तो ये आपके 24 नवंबर 1675 को जो है नई दिल्ली में जो है ये शहीद हुए थे। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका रहा था कि शनि ग्रह से संबंधित कौन सा कथन जो है आपका सही नहीं दिया गया है। तो देखिए अगर शनि ग्रह की बात कर ले तो देखिए शनि ग्रह जो है ये आकार के अनुसार ये जो है दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है। अगर सबसे बड़ा ग्रह की बात कर ले तो बृहस्पति जो आपका सबसे बड़ा ग्रह है, लेकिन आकार के अकॉर्डिंग जो आपका दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है ना ये आपका शनि ग्रह है। इसके अलावा शनि को अक्सर लघु और सौरमंडल के मॉडल के रूप में जो वो संदर्भित किया जाता है। और शनि जो है ये सूर्य से जो वो छठा ग्रह है, यानी आपका जो सबसे दूरी पर जो है ये आपका सूर्य से जो है ये आपका छठा नंबर पर आता है शनि। इसके अलावा बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून जो है ये आपके बाहरी ग्रुप के बाहरी ग्रहों के रूप में जो है वो जाने जाते हैं। और बृहस्पति और शनि जो है ये मुख्य रूप से जो है हाइड्रोजन और हीलियम से जो है वो बने होते हैं। तो इनमें से आपका तीन स्टेटमेंट तो था वो आपका सही दिया गया है, लेकिन इसके अलावा जो आपका चौथा स्टेटमेंट होगा ना वो आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा बात कर ले आपके जो है आंतरिक ग्रह किसे कहा जाता है, तो देखिए आंतरिक ग्रह वे ग्रह होते हैं जो सूर्य के सबसे निकट होते हैं। और सूर्य के सबसे निकट ग्रह कौन कौन से हैं, तो देखिए बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल, ये सभी जो आपके आंतरिक ग्रह हैं। और आंतरिक ग्रह जो है ये आपके ज़्यादातर जो है ये आपके चट्टानों से बने होते हैं। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि हाल ही में शिवसेना के प्रमुख या फिर अध्यक्ष जो है ये कौन बने हैं। तो देखिए अगर शिवसेना की बात कर ले तो देखिए शिवसेना का जो शाब्दिक अर्थ होता है ना ये शिवाजी की सेना होता है। और ये भारत में एक दक्षिणपंथी मराठी क्षेत्रवादी और हिंदू अंतर्राष्ट्रवादी राजनीतिक पार्टी है। और इस पार्टी की जो स्थापना है ना, यानी शिवसेना की जो स्थापना है ना, ये 1966 में बाल ठाकरे के द्वारा जो इसकी स्थापना जो वो किया गया था। और वर्तमान में इसके जो अध्यक्ष हैं शिवसेना के वो आपके एकनाथ शिंदे हैं। तो एकनाथ शिंदे आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा बात कर ले शिवसेना का चुनाव चिन्ह एग्जाम में पूछा जाता है, तो देखिए शिवसेना का जो चुनाव चिन्ह है ना ये आपके धनुष और बाण है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि भारत ने हॉकी में अपना अंतिम पदक जो है ये किस ओलंपिक में जो है वो जीता था। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि भारतीय पुरुष हॉकी टीम के द्वारा अब तक ओलंपिक में जो है टोटल 12 मेडल जो है वो जीते गए हैं, जिसमें 8 गोल्ड मेडल, एक सिल्वर मेडल और तीन आपका जो है वो ब्रॉन्ज मेडल शामिल है। जिसमें भारत की तरफ से जो अपना ओलंपिक लास्ट जो ओलंपिक पदक है ना ये टोक्यो ओलंपिक 2020 में जो वो जीता गया था। और टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत पुरुष हॉकी टीम ने जो है जर्मनी को 5-4 से हराकर जो है ये ब्रॉन्ज मेडल जो है वो जीता था। तो टोक्यो ओलंपिक 2020 आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर एग्जाम में ये प्रश्न पूछा जाए कि भारत ने अपना अंतिम हॉकी जो ओलंपिक हॉकी में ओलंपिक में स्वर्ण पदक जो है ये किस वर्ष जीता था, तो देखिए भारत भारत पुरुष हॉकी टीम के द्वारा ओलंपिक में जो अपना जो अंतिम जो स्वर्ण पदक है ना, ये आपका वर्ष 1980 के मास्को ओलंपिक में जो वो जीता गया था। और उस समय भारतीय पुरुष हॉकी टीम के कप्तान कौन थे? तो देखिए मास्को ओलंपिक में भारतीय हॉकी टीम के जो कप्तान थे ना, ये आपके वासुदेवन भास्करन थे। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान में रखना है। और भारतीय पुरुष हॉकी टीम के द्वारा पहला स्वर्ण पदक किस वर्ष में जीता गया था? तो देखिए भारतीय पुरुष टीम के द्वारा पहला जो स्वर्ण पदक है ना, ये आपके 1928 के एम्स्टर्डम ओलंपिक में जो वो जीता गया था। और किस टीम के खिलाफ जो वो जीता था? तो फाइनल में नीदरलैंड्स को हराकर जो है भारत 1928 के एम्स्टर्डम ओलंपिक में पहला स्वर्ण पदक जो वो जीता था। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान में रखना है। और अगर आप मेरा एक्स्ट्रा फैक्ट देखते हैं तो आप कमेंट करके जरूर जवाब दीजिएगा कि 1928 में जो भारत की तरफ से पहला स्वर्ण पदक एम्स्टर्डम ओलंपिक में जीता गया था, उस समय भारतीय पुरुष हॉकी टीम के जो है कप्तान कौन थे, ये जो आप कमेंट करके जो है वो जरूर जवाब दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि कबड्डी खेल में चेतावनी देने के लिए जो है कौन सा कार्ड जो है वो नहीं दिया जाता है। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि कबड्डी खेल में जो है आपके तीन कार्ड जो है वो दिए जाते हैं और वो तीन कार्ड कौन-कौन से हैं? तो पहला आपका ग्रीन कार्ड दिया जाता है, सेकंड आपका येलो कार्ड और थर्ड आपका जो है वो रेड कार्ड जो है वो दिया जाता है। जिसमें अगर सबसे पहले ग्रीन कार्ड की बात कर लें तो देखिए उल्लंघन करने वाले को प्रारंभिक चेतावनी के रूप में जो है ये आपका कबड्डी में ग्रीन कार्ड जो है वो दिया जाता है। येलो कार्ड जो है एक खिलाड़ी को दो मिनट के लिए जो है वो निलंबित कर देता है यदि वे नियमों का उल्लंघन करते हैं या फिर अपनी सीमाओं को जो है वो पार कर देते हैं तो येलो कार्ड के तौर पर जो है इन्हें दो मिनट के लिए जो वो बैठना होता है, यानी दो मिनट पर जो है दो मिनट तक जो है वो कोर्ट में जो है वो नहीं आ सकते हैं। इसके अलावा अगर रेड कार्ड की बात कर ले तो देखिए फुटबॉल की तरह जो है किसी खिलाड़ी को अगर लाल कार्ड जो है वो दे दिया जाता है तो वो पूरे मैच के लिए जो वो निलंबित हो जाते हैं, यानी पूरे मैच जो वो खेल नहीं सकते। जिस जैसा कि आपको पता है कि कबड्डी में सात प्लेयर होते हैं और किसी प्लेयर को अगर लाल कार्ड दिखा दिया जाता है तो छः प्लेयर के साथ ही जो है फिर आपको जो है वो खेलना होता है। तो ये रेड कार्ड का मतलब होता है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। और चौथा जो ऑप्शन दिया गया था वो आपका ब्लैक कार्ड जो है वो दिया गया था। तो देखिए कबड्डी में जो है खेल में चेतावनी देने के लिए जो है ब्लैक कार्ड का उपयोग जो है वो नहीं किया जाता है। तो ब्लैक कार्ड आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि निम्नलिखित में से दिए गए राज्य तथा उनके भाषा के साथ जो वो मिलान करना था, जहाँ पे आंध्र प्रदेश में आपका जो सही मिलान होगा वो आपका तेलुगु भाषा होगा। केरल राज्य में जो सही आपका मिलान होगा भाषा का वो आपका मलयालम भाषा होगा, क्योंकि आंध्र प्रदेश का जो ऑफिशियल लैंग्वेज है ये आपका तेलुगु भाषा है। केरल का जो ऑफिशियल लैंग्वेज है ये आपका मलयालम भाषा है। कर्नाटक का जो ऑफिशियल लैंग्वेज है ये आपका कन्नड़ भाषा है। गोवा का जो ऑफिशियल लैंग्वेज है ये आपका कोंकणी भाषा है। तो इस प्रकार से जिन्होंने भी मैच किया होगा उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता कि स्वामी विवेकानंद शिकागो में जो है ये कब भाषण दिए थे? तो देखिए स्वामी विवेकानंद के द्वारा शिकागो में जो भाषण है ना ये अठारह सौ तिरानवे में जो है वो दिया गया था। तो अठारह सौ तिरानवे आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा ही जो है अठारह सौ संतानवे में रामकृष्ण मिशन की स्थापना भी जो है वो किया गया था। और इनका जो एग्जाम में वास्तविक नाम पूछा जाता है तो देखिए विवेकानंद का जो वास्तविक नाम यानी बचपन का जो नाम था ना ये नरेंद्र नाथ दत्त था। और इनके गुरु का नाम भी ये प्रीवियस शिफ्ट में आपसे पूछा गया है। तो देखिए स्वामी विवेकानंद के जो गुरु का नाम था ना ये रामकृष्ण परमहंस था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता कि इनमें से कौन सा जो रोशनी का त्यौहार जो वो कहा जाता है? तो देखिए दीपावली या फिर दिवाली का त्यौहार को जो है ये रोशनी का त्यौहार जो वो कहा जाता है। तो दिवाली आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा आप कमेंट करके जवाब दीजिएगा कि जो ये आपका दीपावली का जो त्यौहार है ना ये आपका हिंदू कैलेंडर के अनुसार किस महीने में जो है दीपावली का त्यौहार जो है वो मनाया जाता है, ये जो आप कमेंट करके जरूर जवाब दीजिएगा। इसके अलावा हनुका भी जो है ये आपका रोशनी का त्यौहार है, लेकिन हनुका जो है ये किस धर्म का त्यौहार है? तो ये आपका यहूदियों धर्म का जो है वो त्यौहार है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। कुल्ली कुल्लू दशहरा को भी जो है वो रंगीन का त्यौहार जो है वो कहा जाता है। और ये जो आपका कुल्लू दशहरा है ना ये आपके हिमाचल प्रदेश में जो है वो लगता है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा देव दिवाली की बात एग्जाम में पूछा जाता है तो देखिए देव दिवाली का जो त्यौहार है ना ये आपका उत्तर प्रदेश के बनारस में जो ये मनाया जाता है। और देव दिवाली का जो त्यौहार है ना ये दीपावली के पंद्रह दिन के बाद जो है इस त्यौहार को जो है वो मनाया जाता है। और लठमार होली का अगर बात कर लें तो देखिए लठमार होली जो है ये आपका वृंदावन में जो है वो मनाई जाती है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि बयालीसवां जो संविधान संशोधन है ना ये किस वर्ष में हुआ था? तो देखिए बयालीसवें संविधान संशोधन की बात कर ले तो ये आपका वर्ष 1976 में हुआ था। तो 1976 आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और देखिए मैं आपको बता दूं कि ऐसा आपका कोई भी शिफ्ट नहीं था जिसमें मौलिक कर्तव्य से जो है आपके प्रश्न जो वो नहीं पूछे गए हैं। आपके हर शिफ्ट में जो है मौलिक कर्तव्य से जो वो प्रश्न पूछे गए हैं। और बयालीसवें संविधान संशोधन की अगर मैं बात कर लूँ तो ये आपका उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। और इसी संविधान संशोधन के द्वारा जो है हमारे संविधान में दस मौलिक कर्तव्य को जो है वो जोड़ा गया था। और किस समिति के अनुशंसा पर, तो देखिए मैं आपको बता दूं कि सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर जो है हमारे संविधान में आठ प्रकार के मौलिक कर्तव्य का सुझाव जो वो दिया गया था। एग्जाम में यहाँ से पूछा गया था कि सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा जो है कितने मौलिक कर्तव्य का सुझाव जो है वो दिया गया था। तो आठ मौलिक कर्तव्य का सुझाव दिया गया था और दो मौलिक कर्तव्य जो है ये आपके इंदिरा गांधी सरकार के द्वारा जो है वो इम्प्लीमेंट किए गए थे। यानी बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जो है आपके 10 मौलिक कर्तव्यों को जो है वो जोड़ा गया था। और वर्तमान में आपके मौलिक कर्तव्यों की जो संख्या ये आपका 11 है। और ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य को जो है ये आपका छियासीवें संविधान संशोधन जो कि आपका 2002 में हुआ था और इसके माध्यम से जो हमारे संविधान में जो है वो जोड़ा गया था। और मौलिक कर्तव्य जो है ये किस भाग और किस अनुच्छेद में है, तो भाग चार ए और अनुच्छेद इक्यावन ए में जो है मौलिक कर्तव्य का जो वर्णन जो है वो किया गया है। और मौलिक कर्तव्य का प्रावधान जो है ये आपके रूस देश के संविधान से जो है वो लिया गया है। और इस मौलिक कर्तव्य के अकॉर्डिंग ग्यारहवें मौलिक कर्तव्य के अकॉर्डिंग जो है छः से चौदह वर्ष तक के सभी बच्चों को जो है शिक्षा दिलाना ये जो आपके पेरेंट्स का जो है वो कर्तव्य होगा। ये जो आपका ग्यारहवें मौलिक कर्तव्य में जो है वो कहा गया है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता कि इनमें से राजस्थान का कौन सा जो है लोकगीत है, तो देखिए राजस्थान के अगर लोकगीत की बात कर ले तो कांगसिया, हिचकी, जकरिया, पपिया, कांगा ये सभी जो आपके राजस्थान के लोकगीत हैं। इसके अलावा मंद भी जो है आपका राजस्थान का जो है वो लोकगीत है। तो इनमें से जो भी ऑप्शन में दिया गया होगा वो आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा पश्चिम बंगाल के लोकगीत की बात कर ले तो देखिए भटियाली गीत जो है ये पश्चिम बंगाल से संबंधित लोकगीत है। पंडवानी जो है ये आपका छत्तीसगढ़ से संबंधित है। सोहर, बिरहा और फगुआ की बात कर ले तो देखिए सोहर, बिरहा और फगुआ जो है ये आपका बिहार से संबंधित है। कजरी जो है ये आपका उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश से संबंधित है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि हावड़ा ब्रिज की जो स्थापना है ना ये कब हुआ था, तो देखिए हावड़ा ब्रिज की जो बनाने की शुरुआत है ना ये आपका उन्नीस सौ छत्तीस, छत्तीस में हुआ था। लेकिन ये जो आपका हावड़ा ब्रिज जो पुल बनकर जो आपका समाप्त जो है ये कब हुआ था, तो ये आपका 1942 में हुआ था। लेकिन अगर एग्जाम में पूछा जाए कि हावड़ा ब्रिज इसका जो उद्घाटन है ये कब हुआ था, तो देखिए हावड़ा ब्रिज के उद्घाटन की बात कर ले तो इसका जो उद्घाटन है ये आपका तीन फरवरी 1943 को जो वो किया गया था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि इक्कीस ए अनुच्छेद के अनुसार बच्चों की उम्र सीमा जो है वो क्या होनी चाहिए, या फिर अनुच्छेद इक्कीस ए ना पूछकर 45 भी पूछा गया होगा तो इसके अकॉर्डिंग जो आपके बच्चे की उम्र सीमा है ना ये 6 से 14 वर्ष का होना चाहिए। तो 6 से 14 वर्ष आपका करेक्ट आंसर होगा। और देखिए संविधान के अनुच्छेद इक्कीस ए को जो है ये आपके छियासीवें संविधान संशोधन 2002 के माध्यम से जो है इसे जोड़ा गया था। तो ये तो आपका अनुच्छेद 21 ए हो गया। अनुच्छेद 21 की बात कर लें तो ये आपका प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के अधिकार से संबंधित है। और ये जो आपका अनुच्छेद 21 है ना ये किसी भी परिस्थिति में जो है वो आपका निलंबित जो यानी जो है ये नहीं बदलता है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि भारतीय संविधान में शिक्षा से संबंधित जो है आपके तीन अनुच्छेद में जो वो जिक्र किया गया है और वो तीन अनुच्छेद कौन कौन से हैं, तो पहला आपका अनुच्छेद इक्कीस ए, सेकंड आपका 45 जो कि आपका डीपीएसपी में उल्लेख किया गया है। उसके बाद आपका मौलिक कर्तव्य, ये तो आपका मौलिक अधिकार हो गया, ये आपका डीपीएसपी हो गया और ये आपका मौलिक कर्तव्य हो गया। मौलिक कर्तव्य में अनुच्छेद इक्यावन एक जो है ग्यारहवें मौलिक कर्तव्य में जो है इसका जिक्र जो है वो किया गया है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि भारत और पाकिस्तान के बीच सीमा रेखा को जो है ये क्या कहते हैं। तो देखिए भारत और पाकिस्तान के बीच सीमा रेखा को जो है ये आपका रेड क्लिफ रेखा जो है वो कहा जाता है। तो रेड क्लिफ रेखा आपका करेक्ट आंसर होगा। और देखिए इनके बीच सीमा का जो निर्धारण है ये किसके नाम पर जो है वो रखा गया था, तो ये आपके सिरिल रेड क्लिफ के नाम पर जो है वो रखा गया था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा उनचासवीं समानांतर रेखा की बात कर ले तो ये जो आपका अमेरिका और कनाडा को जो है ये आपस में अलग करता है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिए। और इससे प्रीवियस शिफ्ट में आपसे पूछा गया था कि 10 डिग्री जो चैनल है ना ये आपका किससे किससे अलग करता है। तो देखिए 10 डिग्री चैनल की बात कर ले तो ये आपका अंडमान और निकोबार द्वीप समूह को जो है आपस में अलग करता है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर कि राज दरबार में कौन सा नृत्य जो है वो किया जाता है। तो देखिए राज्य दरबार में जो है ये आपका कथक नृत्य जो है वो किया जाता है। तो कथक आपका करेक्ट आंसर होगा। और कथक जो है ये आपका उत्तर प्रदेश राज्य का जो है एक शास्त्रीय नृत्य है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता कि फिस्कल पॉलिसी यानी राजकोषीय नीति से जो है आपके स्टेटमेंट बेस्ड जो है वो प्रश्न पूछे गए थे और पूछा गया था कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है आपका सही दिया गया है। तो देखिए अगर राजकोषीय नीति की बात कर ले तो देखिए इसका जो मतलब होता है ना, सरकार अपने खजाने से क्या खर्च करना चाहती है और किस तरह से टैक्स लगाकर राजस्व हासिल करने की इच्छुक है। इस नीति के साथ सरकार की ऋण नीति भी जो वो जुड़ी होती है, ताकि अगर पर्याप्त राजस्व न प्राप्त होने की दिशा में जो है कर्ज जो वो उगाए जा सके। और राजकीय राजकोषीय नीति जो है ये आपके तीन प्रकार के होते हैं और वो तीन प्रकार कौन कौन से हैं, तो पहला आपका तटस्थ, सेकंड आपका संकुचनकारी और थर्ड आपका विस्तारवादी। ये जो आपके तीन प्रकार के जो है राजकोषीय नीति होते हैं। इसके अलावा जो आपके ऑप्शन में दिया गया कि राजकोषीय नीति में जो आपके शामिल होते हैं ना, ये आपका जीएसटी यानी गुड्स एंड सर्विस टैक्स यानी माल और सेवा कर जो ये आपके शामिल होते हैं। आयकर, संपत्ति कर, सीमा शुल्क आदि सरकार इन करों के माध्यम से जो है बड़ी मात्रा में धन धन जो है वो जुटाती है, जिससे सरकार का जो कर है ना ये राजस्व जो है वो बनता रहता है। तो राजस्व नीति जो है ये किसके लिए है, तो ये आपका जीएसटी के लिए है। तो ऑप्शन में आपका जीएसटी दिया गया था, तो सॉरी जीएसटी नहीं बजट दिया गया था। तो बजट जो है आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि जो राजस्व नीति है ना ये आपका बजट से भी जो है वो संबंधित है। तो बजट वाला ऑप्शन जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा एक क्वेश्चन आपका यहाँ एग्जाम में आया था, सुप्रीम कोर्ट से संबंधित जो है एक समिति का कथन आया था। अब किस समिति का कथन आया था ये एग्जैक्ट जो है प्रश्न मुझे नहीं मिल पाया है, तो जिस भी बच्चे को ये प्रश्न याद है तो कमेंट करके जो है वो जरूर बता दीजिएगा। तो इतने क्वेश्चन जो है आज मुझे बच्चों के द्वारा मिले हैं जो कि 100% रियल और ऑथेंटिक हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इसी तरह रियल एनालिसिस पाने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.